दोस्तों नमस्कार, rajeshsirclasses में आपका स्वागत है। आपके सामने कक्षा बारह यूपी बोर्ड 2023 रसायन विज्ञान का पेपर। इस वीडियो में इस पेपर का सलूशन मिलेगा, तो पूरा वीडियो देखिए, मित्र दोस्तों को शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यह वीडियो आपको बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप जब पूरा वीडियो देखेंगे तो रणनीति बनाएंगे कि कैसा पेपर आएगा और इस पेपर से भी आपको कम से कम 40% जरूर आएगा। तो देखिए पूरा वीडियो। यह है रसायन विज्ञान 2023, समय 3 घंटे 15 मिनट। देखिए हर पेपर में लिखा रहता है कि 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित। तो पहले ज्यों ही आपके हाथ में पेपर आए, ध्यानपूर्वक उसे माथे लगाइए और उसको ध्यानपूर्वक पढ़िए, क्या क्या करना है, कैसे कैसे प्रश्न हैं, उसके बाद तब लिखना शुरू किए। नहीं गड़बड़ हो जाता है लिखने में, कहीं आपने लिखना शुरू किया, पता चला कि लिखा आंसर कुछ है, उत्तर हम कुछ लिख रहे हैं। तो ध्यानपूर्वक पहले पढ़ना चाहिए। सभी प्रश्न अनिवार्य है, प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उनके सक्षम दिए गए हैं। गणनात्मक प्रश्नों में गणना के समस्त पद लिखिए, जहां आवश्यक हो रासायनिक समीकरण दीजिए। अंग्रेजी मीडियम के जो छात्र हैं वो ये इंस्ट्रक्शन का स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं। अब देखिए यहाँ से पहला प्रश्न, इस प्रश्न के प्रत्येक खंड में 4 विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प चुनकर उसे अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो पहला है क, सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल की संरचना है। सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल की संरचना है काय केंद्रित घन, फलक केंद्रित घन, एफसीसी, आर्थोराम्बिक चतुष्कोणी। तो इसका सही विकल्प जो आपके सामने है दूसरा है, सोडियम क्लोराइड की क्रिस्टल की संरचना फलक केंद्रित घन यानी एफ एफ सी सी, यानी आपका विकल्प नंबर 2 सही है। अब आगे है ख, एक नंबर के प्रश्न है, F E two O three X S two O के कोलाइडीकरण पर आवेश होता है, ऋणात्मक धनात्मक कोई आवेश नहीं, इसमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प इसका है धनात्मक आवेश होता है। ठीक है, इस अणु पर धनात्मक आवेश होता है। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले पेज पर। तो देखिए अगला पेज ग, साधारण ताप पर सल्फर का अणुसूत्र, साधारण ताप पर सल्फर का अणुसूत्र S two, S four, S six, S eight. तो सही विकल्प आपका है एस एट। सही विकल्प क्या है? S eight. खाद्य पदार्थों के पैकेट में प्रयुक्त गैस, खाद्य पदार्थों के पैकेट में प्रयुक्त गैस की खराब न होने पाए, S two, O two, N two, F two. तो इसमें सही विकल्प जो है आपका वो है नाइट्रोजन गैस भरी रहती है, एन टू। विशिष्ट चालकता का मात्रक, विशिष्ट चालकता का मात्रक, तो इसमें से विशिष्ट चालकता का मात्रा प्रति ओम सेमी स्क्वायर प्रति मोल, यानी पहला विकल्प आपका सही है। छह है वैद्युत, वैद्युत अपघट्य पदार्थ नहीं है, सोडियम क्लोराइड है, अमोनियम नाइट्रेट है, नाइट्रिक अम्ल है, यूरिया नहीं है। वैद्युत अपघट यानी विद्युत प्रवाहित करने पर अपने घटक पदों में टूट जाना, ठीक है ना, ये होता है। अब देखिए इसमें अंग्रेजी मीडियम के छात्र स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Structure of crystal of sodium chloride, तो हमने आंसर बता दिया है कि ये यहाँ फेस सेंटर्ड क्यूबिक होता है। और ये है आपका B, the charge of colloidal particle of F E two O three dot X S two in each, तो ये होता है पॉजिटिव। हमने अब देखिए सी, तो हमने बता दिया molecular formula of sulphur at ordinary temperature ये होता है। Gas present in the food packet of substance होता है ये nitrogen gas. Unit of specific conductance ये होता है। नॉन इलेक्ट्रिकल यूरिया। दो रागी, दो रागी तथा दो विरागी कोलाइडों के नाम लिखे, दो रागी तथा दो विरागी कोलाइडों के नाम लिखे। तो देखिए इसमें है आपका दो रागी हैं, गोंद, ठीक है, दो रागी गोंद, स्टार्च, स्टार्च, ठीक, और दो विरागी, दो विरागी हो जाएगा गोल्ड साल और सल्फर साल, सल्फर साल, ये आपका हो गया दूसरा का क। अब है हार्डी सुल्जे नियम का उल्लेख कीजिए। तो देखिए हार्डी सुल्जे नियम, ये आपका आ गया हार्डी सुल्जे नियम। हार्डी सुल्जे नियम किसी विद्युत अपघट्य के स्कंदन क्षमता, अवक्षेपण शक्ति सक्रिय आयन की संयोजकता पर निर्भर करती है। किसी विद्युत अपघट के स्कंदन क्षमता यानी अवक्षेपण जो शक्ति होती किसी विद्युत अपघट के अवक्षेपण शक्ति सक्रिय आयन की संयोजकता पर निर्भर करती है। अर्थात किसी आयन पर जितना अधिक आवेश होगा उसकी स्कंदन क्षमता उतनी ही अधिक होगी। जिस आयन पर जित, जि, अर्थात किसी आयन पर जितना अधिक आवेश होगा उसकी स्कंदन क्षमता अर्थात अवक्षेपण शक्ति सबसे अधिक होगी। अगला है प्रति उदाहरण, प्रतिपरासरण का उदाहरण सहित अर्थ स्पष्ट कीजिए। प्रतिपरासरण का उदाहरण सहित अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, विलयन और विलायक को अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा अलग कर विलयन पर अधिक दाब लगाकर विलायक के अणुओं को विलयन की ओर ले जाने की प्रक्रिया को प्रतिपरासरण कहते हैं, जैसे समुद्र के जल को पीने लायक बनाना। विलयन और विलायक के अर्धपार को अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा अलग कर विलयन पर अधिक दाब डालकर विलायक के अणुओं को विलयन की ओर ले जाने की प्रक्रिया को प्रतिपरासरण कहते हैं, जैसे समुद्र के जल को पीने लायक बना लायक बनाना, ये इसका उदाहरण है। अब है आगे आपका ग, बेंजल्डिहाइड के नाइट्रीकरण में प्रयुक्त इलेक्ट्रोफाइल का नाम और सूत्र लिखिए। ठीक है, बेंजल्डिहाइड के नाइट्रीकरण में प्रयुक्त इलेक्ट्रोफाइल का नाम और सूत्र लिखिए। तो देखिए ये होता है nitronium ion, nitronium ion, nitronium ion, ठीक है, एन ई होता है। अब लिखा है एक डाई, एक डाईसेक्राइड का नाम तथा अणुसूत्र लिखिए। तो डाईसेक्राइड आसान प्रश्न है, चीनी समझ लीजिए, एच बाईस ओ अलेवन सुक्रोज चीनी ही होता है, ये आपका हो गया। अब ये अंग्रेजी मीडियम के छात्र स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम चल रहे हैं आगे की तरफ। तो देखिए चौथा पेज आपके सामने, उप सहसंयोजन यौगिक तथा द्विक लवण में अंतर स्पष्ट कीजिए। ठीक है, द्वि, उप तो इसको तैयार रखिए। यहाँ N I C N four में एन आई का संकरण समझाइए। तो ये देखिए इसका संकरण होता है, इसका संकरण यही होता है। प्रथम कोट की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयुकाल का सूत्र लिखिए।
प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु काल का सूत्र लिखिए। तो आप इसको तैयार कर सकते हैं, आसान प्रश्न है। यहाँ लिखा कि मैं K four F E C N six में एफ ई की ऑक्सीकरण संख्या तथा समन्वयक संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए ऑक्सीकरण संख्या क्या होती है, प्लस टू होगी एफ ई की और समन्वयक संख्या सिक्स होगी। आंसर हमने बता दिया। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अंग्रेजी मीडियम के साथ। ये यहाँ पर है प्रथम कोट की अपक्रिया में 100 मिनट पश्चात किसी पदार्थ का सांद्रण अपने प्रारंभिक सांद्रण का निन्यानवे प्रतिशत विघटित हो जाए। अपक्रिया के वेग स्थिरांक की गणना कीजिए। तो अपक्रिया के वेग स्थिरांक की गणना, इन प्रश्नों को तैयार रखिए। निम्नलिखित अर्थ का स्पष्ट चालकत्व सेल स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इन प्रश्नों का, तैयार रखिए। ठीक, आने वाले प्रश्न हैं और ये अंग्रेजी मीडियम है। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले पेज पर। देखिए इसी प्रकार के प्रश्न आएंगे, आप स्क्रीनशॉट लेते रहिए। पांचवा, पांचवा क, क, ख, ग, और यहाँ पर है स्क्रीनशॉट लीजिए। और ये देखिए पांचवा का घ दो बाई दो यानी चार नंबर का। पांचवा ए बी सी देख सकते हैं। और छठवें पेज पर चलते हैं अगले प्रश्न के लिए। ये आपका आ गया ये चार का, ये है आपका, अथवा ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ख स्क्रीनशॉट लीजिए। हम बढ़ रहे हैं आगे की तरफ और चल रहे हैं अंतिम पेज पर। तो देखिए ये है आपका अंतिम पेज, स्क्रीनशॉट लेते रहिए। ये है आपका सातवां प्रश्न क, इसमें से ये दोनों में से एक करना है। और ये है आपका ख, इसमें से दो करना, इसमें से एक करना, इसी में से ख वाले में से भी सात नंबर। अब स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अंतिम पेज का, इंग्लिश मीडियम के जो छात्र हैं। नमस्कार।